बहुत कम ऐसा होता है ना जब आप टिकट खरीदते हो फिल्म देखने का, लेकिन दरवाजे खुलते ही आप बिल्कुल एक नई दुनिया में पहुंच जाते हो। इंसेप्शन के खतरनाक सपने, उसके बाद इंटरस्टेलर का पागलपन और अभी रिसेंट ओपनहाइमर जो हमें टाइम में ऑलमोस्ट सौ साल पीछे ले गई थी। और अब इस लिस्ट में एक नया नाम जोड़ने का वक्त आ गया है, लेकिन इस बार हिस्ट्री की क्लास नहीं, सस्पेंस, थ्रिल और साइंस की दुनिया में कदम रखना है। फिल्म का नाम है Dune Part Two और इससे पहले आप मुझसे ये पूछो कि सेकंड देखने के लिए फर्स्ट देखना जरूरी है। जी हाँ बिल्कुल, दोनों फिल्में आपस में हंड्रेड परसेंट कनेक्टेड हैं। पहली वाली नहीं देखी तो दूसरी वाली सीधा सर के ऊपर से निकल जाएगी। क्लियर? देखो मोटा मोटा ऊपर से कहानी समझाती हूँ आपको, छोटा सा इंट्रोडक्शन, जिसने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा उसको भी मजा आएगा। कहानी का थीम एकदम अपने देसी सुपर हीरो बाहुबली जैसा है। पापा की मौत का बदला लेना है बेटे को, जिसका हक बनता है राजा की कुर्सी पर बैठने का। लेकिन दुश्मन ना करे दोस्त ने वो काम किया है। खुद के परिवार वालों ने धोखे से पिता को मारा और अब बेटे को रेगिस्तान में मरने को छोड़ दिया है। अब बेटा अपनी नई फौज बना रहा है जिसमें शामिल है बेचारे गरीब से लोग जिन पे हमेशा से अत्याचार होता है और इंतजार कर रहे हैं किसी मसीहा का। मसीहा कौन है? अपना हीरो, जिसके पास थोड़ी बहुत जादुई शक्तियां भी हैं। ये फ्यूचर देख लेता है, बिना कुछ बोले आपके दिमाग को कंट्रोल भी कर सकता है। लेकिन ये बदला, राजा की कुर्सी और गरीबों का मसीहा, ये सब कुछ डिपेंड करता है कहानी के सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर पे। मिलो इनसे, इनको बोलते हैं सैंडवॉर्म। एक बार इनसे जिनकी दोस्ती हो जाए तो भैया उसको रोकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। एक अकेला हजार दुश्मन पे भारी। तो फिर कहानी में ट्विस्ट क्या है, यही सोच रहे हो ना? एक डरावना सपना जिसमें अपना हीरो जिम्मेदार है लाखों करोड़ों लोगों की मौत का, आजादी नहीं सिर्फ बर्बादी। तो भैया क्या खास है इस फिल्म में जिसको हॉलीवुड में बनने वाली आज तक की सबसे बेस्ट फिल्म बोला जा रहा है? अरे बैटमैन ट्रायोलॉजी से भी दो कदम आगे की चीज बता रहे हैं लोग इसको। भैया डीसी मार्वल को भी शर्म से पानी पानी कर देगा ऐसा तक लिखा गया है। जवाब है ओपनहाइमर। अरे जिस डिटेलिंग के साथ उस फिल्म को तैयार किया गया था, ऐसा लगा नहीं थिएटर के अंदर नाइनटीन फोर्टीज में बैठे हो आप आइंस्टाइन के साथ। ठीक वैसी ही डिटेलिंग के साथ dune को तैयार किया है। हर छोटी से लेकर बड़ी चीज सब कुछ आपको समझा दिया जाता है, वो भी सिर्फ ढाई घंटे में। पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर देख रहे हो, तीन एंगल चल रहे हैं इस कहानी में। इंटेलिजेंट सिनेमा है फॉर इंटेलिजेंट ऑडियंस, दिमाग साथ लेकर आना पड़ेगा। लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है जिसमें एक्शन एडवेंचर की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। क्योंकि फिल्म मेगा बजट प्रोजेक्ट है इसीलिए विजुअल्स बेस्ट क्वालिटी के हैं, नो कॉम्प्रोमाइज। लेकिन जो चीज dune को बाकी बिग बजट मूवी से अलग खड़ा करती है वो है पॉलिटिक्स, फैमिली वाले इमोशंस, मतलब कहानी के साथ पब्लिक को कनेक्ट करना। स्पेशली उन लोगों के लिए तो ये फिल्म स्वर्ग जैसी है जो बचपन से dune कॉमिक्स को फॉलो करते आए हैं, जो पढ़ा है उसको शक्ल देने का काम किया है फिल्म ने। मेरे लिए dune 2 का बेस्ट पार्ट है जबरदस्ती हीरो वर्सेस विलन का एंगल फोर्स ना करना, जिसकी बहुत गंदी आदत लग चुकी है डीसी मार्वल के मेकर्स को। dune का कोई भी कैरेक्टर परफेक्ट नहीं है, इसीलिए फिल्म में आगे क्या होगा, कौन किस तरफ जाएगा, कुछ भी पहले से प्रिडिक्ट करना इम्पॉसिबल हो जाता है। सही गलत, गुड वर्सेस इविल को छोड़कर dune को एज होल पूरी दुनिया बनाने पे फोकस डाला है, जिस वजह से सारे कैरेक्टर्स एक जैसे हैं, कोई अच्छा नहीं कोई बुरा नहीं। भाई इतने टॉप के वी एफ एक्स।
और स्पेशल इफेक्ट्स के बाद भी ओवरडोज नहीं किया किसी भी चीज़ का, सिर्फ कहानी के दम पर फिल्म को बड़ा बनाने का ट्राई किया है। सल्यूट। और ये चीज़ मैं हमेशा नोटिस करती हूँ, हॉलीवुड में लोग ऐसे एक्टिंग करते हैं जैसे एक्टिंग करते ही नहीं है, वो कैरेक्टर रियल सा हो जाता है। ड्यून में सबकी परफॉर्मेंसेस गजब की हैं, किसी से डर लगता है तो किसी के साथ आप इमोशनली कनेक्टेड हो, तो कोई सीक्रेट्स लेकर घूम रहा है। अब देखो, ज़्यादा जिसके बारे में बोला जाए ऐसा सिनेमा है नहीं ये, टिकट खरीद के आंखों के सामने फील किया जाए वैसा लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है ड्यून। फिल्म को मेरी तरफ से पाँच में से साढ़े चार स्टार्स मिलेंगे। पहला स्टोरी टेलिंग परफेक्शन है, दूसरा सिर्फ ढाई घंटे में इतनी डिटेलिंग इम्पॉसिबल, तीसरा फिल्म के विजुअल्स जो सैंडवॉर्म जैसे फिक्शनल कैरेक्टर में भी जान डाल देते हैं, चौथा गुड वर्सेस ईविल का इजी रास्ता ना पकड़कर ड्यून को एज होल एक दुनिया बनाना सही गलत से अलग, और हाफ स्टार इतना रियलिस्टिक परफॉर्मेंस, सारे कैरेक्टर्स की कास्टिंग परफेक्ट है, किसी और को इमेजिन नहीं कर सकते। नेगेटिव्स में बस एक छोटी सी शिकायत, फिल्म का क्लाइमेक्स आपको टोटली क्लाइमेक्स जैसा नहीं लगेगा। मुझे पता है कहानी पार्ट थ्री की तरफ आगे बढ़ रही है, इसीलिए मेकर्स बीच में ही रुक गए, लेकिन थोड़ा एंडिंग वाला फीलिंग मिसिंग सा रह गया। अब भी वेट कर रहे हो क्या? मोबाइल उठाओ, टिकट निकालो। ड्यून जैसी फिल्म मोबाइल पे नहीं थिएटर में देखी जाती है बाबू मोशाय। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.